हेलो गाइज और वेल्कम बैक तो माई चैनल तो आज मैं एक्स्प्लेइन करने जा रही हूं ओरंज मर्मलेड जो कि एक वेंपायर वेस्ट को जन ड्रामा है और ये ड्रामा रिलीज गुए था के भी अस चैनल पे 2015 में बट एक्स्प्लेनेशन स्टार्ट करने से पहले प्लीज और बहुत सारा प्लीज बहुत बड़ा बाला प्लीज सब्सक्राइब टो माई चैनल एफ्यों प्लीज अब बहुत जल्दी उस पर वीडियो आने वाले हैं तो उसे भी अगर आप मेरे सथ गेम प्ले करना चाहते हो तो एड वीडियो को लाइक करो अगर आपको मे सब्सक्राइब माई चैनल एपिसोड फर्स्ट की शुरुवात होती है जहां पर हम कुछ प्यारे प्यारे एंड चोटे चोटे बच्चों को देखते हैं जो की साथ में जा रहे होते हैं तभी पीछे से एक लड़की बोलती है कि मुझे भी तुम लोगों के साथ चलना है सो प्लीज मेरे साथ चलो एंड देन हमें पता चलता है कि यह सब था हमारी फीमेल लीड जिसका नाम बैक मारी है वह अपने ड्रीम में देख रही है वहीं उसके बगल में एक लड़का बैटा होता है जो कि अपने बगल वाले पैसेंजर के साथ उल्टी सीधी हरकते कर रहा होता है बट वह बिचारी कुछ भी नहीं बोलती हमारी फीमेल लीड कह रही होती है कि प्लीज तुम लोग मेरे लिए रुक जाओ प्लीज स्टॉप बट वो सारे बच्चे उसके पास आते हैं और उसे कहते हैं कि तुम प्लीज यहां से चली जाओ क्योंकि तुम एक इंसान नहीं बलकि एक मॉंस्टर हो तो बैकमारी कहती है कि नहीं मैं मॉंस्टर नहीं हूँ और वे जोड से कहती है कि प्लीज ऐसा मत करो प्लीज स्टॉप इट तो मैट्रो के सारे लोग उस लड़के की योड देखने लगते हैं इंक्लूडिंग हमारा मेंलीड तो वह लड़का कहता है कि आप लोग मुझे ऐसे क्यों देख रहे हैं और दिन बैकमारी से कहता है कि ये गड़ मैंने तुम्हारे साथ क्या किया है तो तुम ऐसी हरकते क्यों कर रही हो और वहां से जाने लगता है तब ही वह लड़की खड़ी होती है और कहती है कि तुमने उसके साथ नहीं बलकि मेरे साथ किया है जिसके बाद मैट्रो के सभी लोग उसे पकड़ने जाते हैं तो उसकी आँखे वालेट कलर में चेंज हो जा इंड उसके कशबुंदें हमारे गिर जाती है हमारे में लीड घारे जाते हैं ना मतलब आप शबाद में यहीं तयर बहुत स्वीट गुहां और मुझेस एसे में मेरे करना वाली थी वैसे ही स्टेशन आच आता हैं मैट रुख जाती है भी स्टेंट होस में देखती हैं को बाहरा बहुत n सस्कूल के लिए हैं कि यहां पे हमें पता चलता है कि हमारी फी इक नापके क्पार हैzd बैक मारी अपने याप से कहती है कि क्या मैं किसी human blood के लिए attract हुई और देन कहती है कि बैक मारी तुम monster नहीं हो बलकि तुम भी एक इनसान हो स्कूल के अंदर आने से पहले हमारे female lead अपने मन में सोच रही होती है कि इस बार तो मैं इस school से graduate होकर ही रहूंगी और मैं अपनी पूरी कोशिस करूँगी कि इस पर यहाँ पर किसी को पता न चले कि मैं एक vampire हूँ मैंने तो आप लोगों को male lead का नाम बताया ही नहीं तो male lead का नाम है जंग जे मिन देन हमें एक class का scene दिखाया जाता है जहाँ पर teacher जे मिन को question solve करने को देती है तब ही यहाँ पर entry होती है हमारे बैक मारी की and then teacher उसे सब से introduce कराती है बट हमारा male lead तो question solve करने की बजाए उसे ही देखते रह जाता है and then कहता है कि मैंने तुम से कहा था ना कि तुम school के लिए late हो जाओगी teacher कहती है कि जे मिन तुझे क्या हुआ या फिर ये question तुसे solve भी नहीं हो रहा है तो जे मिन कहता है कि नई मैम ऐसी बात नहीं है तो मैम कहती है कि फिर solve करना अब मैडम को कौन बता है कि लड़की का चकर backmari के बगल में जो girl बैठी होती है वह उसे अपने आपसे इंटेडियूस कराती है और कहती है कि तेरा नाम मारी है और मेरा नाम सूरी है and backmari की थोड़ी बहुत तारीफ भी करती है Class के Over होने के बाद Class के सभी बच्चे उसी Metro वाले Vampire की वीडियो देख रहे होते हैं And then तभी उन्हें उसी वीडियो में हमारी बैकमारी भी दिखती है To वो लोग इसमस्तियां कि क्या ये तू ही थी तो बैकमारी कहती है कि हाँ बिल्कुल जिसके बाद तो वो सभी बच्चे भागते हुए उसके पास जाते हैं और उससे अलग-अलग question करने लगते हैं जैसे कि क्या तु सच में vampire के बगल में वेटी थी क्या तो डर्ड नहीं लगा तुझे कैसा फील हुआ वगेरा वगेरा बट बेचारी हमारी female lead उन्हें क्या ही बोलती एंड at last काफी सोचने के बाद वे अपना chain दिखाते हुए कहती है कि मैंने अपने neck पे ये cross chain पहन के रखा है एंड तुम लोगों को तो पता ही है कि vampire को cross तर डर लगता है एंड देन अपने मन में कहती है कि ऐसे जोट वो लंब जे बिल्कुल पसंद नहीं है after that हम जे मिन को लेबरेड़ी में देखते हैं जहां पे वह एक बुक निकाल कर पढ़ने लगता है जो कि vampire के बारे में होती है जिसमें लिखा होता है कि हमें ये तो नहीं पता कि vampire की origin कैसे हुई बट वो human नहीं है बलकि वो सब तो human के base में एक monster है क्योंकि वो सब भी human blood को consume करते हैं एंड बुक को पढ़ने के बाद हमारा जे मिन काफी गुसा होकर बोलता है कितना अच्छा होता अगर ये सारे vampires पहले ही खतम हो गए होते हैं एंड हमारे male lead को vampire से इतनी जादा नफरत क्यूं है ये तो आपको आगे पता चलेगा then again हमें class का scene दिखाया जाता है जहां पे सभी बच्चे मिस्टर हन से vampire के बारे में पूछ रहे होते हैं तो मिस्टर हन कहते हैं कि अब vampires human blood consume नहीं करते हैं तो वे humans के साथ रह सकते हैं जेमिन का friend कहते है कि sir vampire तो बिल्कुल human की तरह दिखते हैं and then कहते है कि हमारी class में भी एक vampire है and वो और कोई नहीं बलकि मैं हूँ जिसके बाद वे vampire की तरह acting करने लगता है and जेमिन के पास जाकर कहते है कि मैं तुम्हारा blood drink कर लूँगा तो जेमिन उस पे काफी ज़्यादा गुस्सा करता है मतलब कि हमारे भाई को vampire से कुछ ज़्यादा ही नफरत है टीचर कहते हैं कि इस दुनिया में सिर्फ और सिर्फ एक ही ऐसी चीज है जो vampire को human से अलग करती है and वो चीज top secret है मैं तुम्हें नहीं बताने वाला in order to protect our human rights तो जेमिन कहता है कि sir I think human rights सिर्फ और सिर्फ human पे लागू होना चाहिए ना कि vampires पे क्योंकि vampires human नहीं है ये सुनने के बाद तो हमारी बैक मारी भी जेमिन की और देखने लगती है दूसरी तरफ हमें एक vampire and human का interview दिखाय जाता है जहां पे vampire कहता है कि humans and vampires साथ में कभी नहीं रह सकते हैं क्योंकि अगर आपको कभी पता चले कि आपके घर के बगल में vampire रह रह रहे हैं कि अगर हम human blood consume नहीं करेंगे तो हमारी सारी की सारी पावर्स एक दिन गयाब हो जाएंगी हमने तो human के साथ रहने के लिए इतना बड़ा sacrifice कर दिया बट उन्होंने हमारे साथ रहने के लिए कुछ भी sacrifice नहीं किया द्यूरिंग लंच टाइम सभी लड़किया लंच ले रही होती हैं और आपस में बात कर रही होती हैं कि बैमपार्स को garlic से अलर्जी है वही हमारी female lady ये सब सुन रही होती है और अपने आपको normal दिखाने के लिए वह काफी सारी garlic लेती है और अकेले जाकर उन्हें खाने लगती है हमारी jamming की निगाहें सिर्फ और सिर्फ बैक मारी को ढूंड रही होती है और जैसी ही वह उसे दिखती है तो वह उसे खड़ा होकर वहीं पर देखने लग जाता है तब ही वहाँ पे उसका friend आता है और उसे कहता है कि तू यहाँ पे कर क्या रहा है और उसे अपने साथ ले जाता है काफी सारी garlics खाने के बाद बैक मारी की तविद बहुत ही ज़्यादा खराब हो जाती है और उसकी body पे reactions होना स्टार्ट हो जाते हैं जिसके बादे वाश्रूम जाती है और सारा का सारा खाना वोमिट कर देती है वहीं दूसरी तरफ हमें एक आतमी दिखाया जाता है जो कि टोमेटर जूस की polythene में animal blood डाल कर उन्हें pack कर रहा होता है और साथ ही साथ football भी enjoy कर रहा होता है बट जब भी कोई footballer अपना goal miss कर देता है तो है उन पे काफी ज़्यादा गुस्सा करता है इससे यह तो समझ में आता है कि उससे football से काफी ज़्यादा प्यार है football के साथ साथ हमारी अंकल चिकन एंड बीर भी enjoy कर रहे होते हैं तब भी उन्हें किसी के आने की अवास सुनाई देती है जिसके बाद वह जली से भाग कर बीर एंड चिकन को छिपा देते हैं तब ही वह अगल से कहती हैं कि तुम ऐसी चीजों पर अपना पैसे वेश्ट कर रहे हो जिन्हें तुम खा भी नहीं सकते एंड देन हमें यहाँ पे पता चलता है कि अंकल एंड अंटी दोनों बंपाइर्स हैं यह दोनों हमारे बैकमारी के मॉम एंड और एंड हैं एंड हमारे बैकमा पड़ती है बट अब मैं इस प्लेस को छोड़ कर कहीं और नहीं जाने वाली हूं वहीं दूसरी तरफ हम बैक मारी को देखती है जो कि स्कूल की छट पर अकेले बैट कर ब्लाड ड्रिंग कर रही होती है और अपने नोट बुक में कुछ मुजिकल्स नोट लिखती है अपने म यूज दिखाया जाता है जहा पे हमें पता चलता है कि मेटरों में जिस बैपायर ने उस लड़की के साथ घ backwardए की थी उसे पकड़ लिया गया है और उससे कड़ी से कड़ी पनिश्मेंट मिलने वाली है धेनलनगे हमें बहुत ही ज़र्दा पसंद है जिनें भी गिटार प्ले करना पसंद है वो तो इस सो को देखने के लिए बिलकुल मरे जा रहे हैं तो तू क्यों नहीं जा सकता मेरे साथ तो जेमिन कहता है कि मैं तेरे साथ इसलिए नहीं जा सकता क्योंकि मैंने गिटार बजाना छोड़ दिय अगर मैं उसे गिटार बजाती हुए देखूंगा ना तो फिर से मुझे गिटार बजाने का मन करेगा तभी जेमिन को अगेन बैक मारी दिखती है तो जेमिन जो आरा से कहता है कि देख तू तो इस स्कूल में बहुत ही जादा पॉपुलर एंड फेमस हैं और इस सो के बैक माली को फालो करने लगता है मैट्र पे जाट कर हमारा तो अपने आप में इतना ज्याधा बिज़ी होती यह उसे तो पता भी चलता की जे मिन उससे कुछ बात करने की कोसिस करता है और जैसे ही उससे कुछ बोलने वाला था वैसे ही हमारी back-mari मेट्रों के अंदर चली जाती है अंदर जाने के बाद भी हमारा main lead सिर्फ और सिर्फ back-mari को देख रहा होता है एंड इस बात को back-mari के वो तो सो रही थी, वही हमारी बैक मारी तो अपने सपनों की दुनिया में विजी होती है, जहां पर वह काफी सारे पेड़ों के बीच में खड़ी होती है, और कहती है कि यार ये स्मेल कहां से आ रही है, और कितनी अच्छी है, और अगेन हमारी बैक मारी जेमिन के बलड से अ एंड यहां पेना हमारे में लीड का रियाक्शन तो देखने लाइक था हमारा में लीड वाज लाइक यार यह लड़की तो बहुत चालू है मतलब दिखती सीधी साधी है बट है नहीं अब उसे क्या पता कि हमारी फीमेल लीड तो ह्यूमन नई बलकी एक बैमपायर है मैट्र जी को वहां से जाना ही पड़ता है एंड हमारे बबबा जी वह लाइक आरशकल के बच्चे भी ना कुछ समझते ही नहीं है जहां देखो वहीं चालू हो जाते हैं एंड बबबा जी की वाइस सुनकर हमारी फीमेल लीड जग जाती है एंड सामने जे मिन को देखकर बिल्ग से उठा लेता है घर जाकर हमारा जे मिन बैक मारी की म्यूजिकल नोटबुक को पढ़ना स्टार्ट करता है एंड काफी जादा मुस्कुराता भी है वहीं दूसरी तरफ हम बैक मारी को देखते हैं जो की गिटार प्ले कर रही होती है एंड जे मिन के बारे में सोचकर कहती ह कि उसका ब्लड इतना स्वीट क्यों है क्या करूं मैं उसका ब्लड इतना स्वीट है तो आप ही बताओ क्या करूं क्या करूं गैस कितने लोगों ने सुना है ये वाला क्या करूं मैंने तो सुना है जे मिन भी अपना गिटार निकालता है एंड एक लेटर को पढ़ना स्टा आफ्टर डोनों यानि कि हमारे जेमिन और दोन अपनी पर रहे गिटार नहीं तो सटर्ट करते हैं स्टोर्ड एकि Button Co देखनेंगी इसे बिल्कुल भे भाव तो क्या उसकी त्ष 1 गेलigh इनद देन उससे पते चलते हैं कि वह किसी और को नहीं बलकि बै गप्रोडे को ही देख रहा है तब आप रागर किर्म स्फिकृर और कर आप में डीस लिए कर और और gekर की लीगृड़ और की वहन US जैमिन उन्हें सौरी बोलता है मैं होती तो आइधिक बोलती है सर जाये ना इसी बात का तो इंतिजार है हम सभी को एटलीस थोड़ा इंज्वाइ कर लेंगे हम लोग आप लोग बताओ आप लोग क्या बोलते हैं यहां पर जवारा को बैक मारी से काफी जादा जैलिसी होती है ड्यूरिंग लंच टाइम स्कूल की सभी लड़कियां जैमिन को अपना लंच देने आती हैं बताओ यहां पर लं स्कूल लाइफ ही होती है यार बट हमारे जैमिन को कहीं जाना होता है तो यह उन सभी से कहता है कि I am really sorry because अभी मुझे कहीं जाना है एंड इतना कहकर वहां से चला जाता है वह सभी लड़कियां कहती हैं कि यार जैमिन कितना हैंड कितना कूल है न वह काफी तेजी से भागते हुए अगेन बैक मारी के पास जाता है एंड उसे इस तरह भागते हुए हमारी जो आरा भी देख ले तो बैक मारी कहती है कि पहले ये बताओ कि तुम हो कौन एंड यहां पर हमारा में लिड वोस लाइक यू डॉंट नो मी मतलब की गजब बेजती है तुम मुझे नहीं जानती मतलब कि पुड़ी स्कूल की लड़कियां मरती है मुझ पे एंड तुम मुझे नहीं जानती है ये दिन दिखाने से पहले मुझे उठा क्यों नहीं लिया गाइस ओवर एक्टिंग हो गई ना कोई बात नहीं इतना चलता है बैक मारी कहती है कि क्या तुम मुझे जानती हो जेमिन कहता है कि क्या तुम में नहीं पता कि हम दोनों एक ही क्लास में हैं एंड डैन अपने मन म केहता है कि आज मुझे पता चला कि कोई मेरे लिए टाइम को रोख सकता है और वो कोई और नहीं बल्कि तुम हो क्यों कि जब भी मैं तुम्हारे साथ होता हुँ ना तो मुझे तुम्हारे अलावा और कोई दिखता ही नहीं है सब ही लोग जैसे बिलकुल गायब से हो जाते हैं या फिर इन्विजीबल हो जाते हैं बैक मारी कहती है कि अगर तुम्हें मुझसे कुछ कहना ही नहीं है तो तुम क्या मेरे रास्ते से साइड हो सकते हो and then अपनी नोस को close करते वे कहती है कि यार इसको blood इतना sweet क्यों है मैं क्या करूँ यार and ये देखने के बाद तो हमारा main lead और भी ज़्यादा shocked हो जाता है and कहता है कि अब क्या हो गया तो हमारी female lead कहती है कि तु नहाता भाता नहीं है क्या तेरी body से कितनी smell आ रही है and इससे सुनकर तो हमारा main lead बहुत ही ज़्यादा shocked हो जाता है and यहाँ पे हमारा main lead was like मतलब कुछ भी भगवान आप तो तु मुझे उठाई ले क्योंकि इससे ज़्यादा मैं अपनी बेज़दी और नहीं से सकता मतलब guys सच में यार कितनी ज़्यादा बेज़दी हो गए इसकी पहले episode में ही इतनी ज़्यादा बेज़दी होगी तो पता नहीं बांकी episodes में क्या होने वाला है कोई नहीं देखते रहा भी stay tuned for all episodes but guys don't forget to subscribe my channel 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 please subscribe guys I love you a lot and I know you love me a lot so please अपना प्यार दिखाओ and मेरे channel को subscribe करो तो क्यों क्याता है कि देख मैं daily नहाता हूँ means मैं daily shower लेता हूँ and क्या तुझे जर्माफोबिक है क्या and अगर तुझे जर्माफोबिक है तो तु मेरे साथ ये काम कैसे कर सकती है तो बैकमारी कहती है कि क्या तु मुझे अच्छे से explain करके बताएगा कि मैंने क्या किया है तेरे साथ क्योंकि मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि तु कह क्या रहा है and यहाँ पे तो हमारा main lead और भी ज़्यादा shocked हो जाता है and then कहता है कि मैं नहीं बताऊंगा यार मैं बता ही नहीं सकता मैं नहीं बताऊंगा जेमीन अगेन कहता है कि तु प्लीज मुझे माफी माग ले तो बैकमारी कहती है कि क्यों तो जेमीन कहता है कि यार हद है and then कहता है कि वैसे भी मैं उस लड़की सो सॉरी कैसे बुलबा सकता हूँ जिसे मैं याद ही नहीं हो बैकमारी कहती है कि तुमने कहा कि तुम मेरी क्लास में हो and अभी मुझे इस स्कूल में आये सिर्फ और सिर्फ दो दिन हुए है तो क्या ये ज़रूरी है कि मैं सभी बच्यों के फेस को याद करके रखूं या फिर मैं अपनी class के सभी बच्चों को जानू जिसके बाद Jamin बैक मारी से अपना introduction कराता है और कहता है कि मैं हूँ जंग Jamin तो हमारी बैक मारी कहती है कि अगर तू जंग Jamin है तो मैं क्या करूं Jamin कहता है कि या जब तू अपने school में रही होगी न तो तू कितनी uninterested रही होगी तुझे तो कोई भावी न देता रहा होगा क्योंकि तुझे तो अपनी class का class president भी याद नहीं रहता है and then कहता है कि तुझे क्या लगता है कि हम दोनों एक दूसरे से सिर्फ और सिर्फ school में मिलते हैं तो अच्छे से याद कर कि हम दोनों और कहां मिलते हैं and मुझसे माफी माग तो हमारी female lead कहती है कि एक बार तुझे मुझे बता दे कि मैंने खिया क्या है तब तो मैं अराम से माफी माग लूँगी तो जेमिन कहता है कि यार ये तुझे पूश के रही है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा hard काम है तो तुझे अपने आप भी find कर and मुझसे माफी माग and मैं तुझे तब तक follow करूँगा जब तक तुझे माफी माग नहीं लेती वो भी sincerely and after that उससे कहता है कि क्या तुझे music पसंद है तो बैकमारी कहती है कि नहीं मुझे नहीं पता है कि गिटार को कैसे play करते है तो जे मिन उसे उसकी book वापस करते हुए कहता है कि फिर ये क्या है बैकमारी उससे अपनी book वापस लेने की कोशिस करती है but हमारा main lead उसे देता नहीं है and ये सब जो आरा भी देख लेती है I think आज हमारी जो आरा जे मिन को follow कर रही थी मतलब की वो इसे like करती है है न the next scene में हम Mr. Han को एक lady के साथ देखते है and ये lady कोई और नहीं बलकि जंग जे मिन की mom होती है and Mr. Han की wife भी यानि की Mr. Han हमारे जंग जे मिन के dad भी है as well as उसके teacher भी जे मिन की mom उसकी photo को देख रही होती है and कहती है कि मेरा बेटा कितना handsome है न चाने से पहले उसकी mom Mr. Han को एक guitar देती है and कहती है कि please आप इस guitar को मेरे बेटे को दे दीजेगा मैं ये guitar उसे खुद देना चाहती थी जबकि उसे music play करना बहुत ही जादा पसंद है घर पहुसते ही हमारा जे मिन सबसे पहले अपने कपड़ों को निकाल कर उने smell करता है and then कहता है कि इन सभी कपड़ों की तो smell बिल्कुल ठीक है after that हमारा जे मिन नहाने जाता है and काफी rugged rugged के नहाता है and वहाँ पे भी सोच रहा होता है कि उसे यह नहीं पता कि मैं कौन हूँ मतलब कि वो मुझे नहीं जानती and वह मुझे नहीं जानती तो क्या हुआ मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है and then अपने आपको mirror में देखते हुए कहता है कि यार बैक मारी मेरा face इतना ज़्यादा plane है इतना ज़्यादा साफ है and तू ने मुझे कहा कि तू कौन है मतलब हद है वो इस चेहरे को कैसे भूल सकती है ये तो ऐसा चेहरा है जिसे भूलने की कोशिस करो ना तब भी नहीं भूल सकते हो मतलब भाई को अपने handsomeness पे कुछ ज़्यादा ही गर्व है and at last वह अपने आप से कहता है कि कोई बात नहीं जंग जे मिन तू बहुत ही अच्छा है and तू बहुत ही ज़्यादा good looking है वहीं दूसरी तरफ हम बैक मारी को देखते हैं कि अपनी जंग जे मिन की बात याद कर रही होती है जहां पर जंग जे मिन उससे कहता है कि क्या तूझे जूट बोलने की आदत है and वैसे क्या तेरा ड्रीम एक म्यूजीसियन बनने का है तो हमारी बैक मारी कहती है कि मेरे पास तो कोई ड्रीम ही नहीं I don't have any dream after that हम मिस्टर हान and जे मिन को साथ में देखते हैं जहां पर मिस्टर हान अपने step बेटे यानि कि जे मिन से बात करने की कोसिस करते हैं बट हमारा जे मिन उन से बात करने में बिल्कुल भी इंट्रस्टेड नहीं होता है and हर बात में वह मिस्टर हान की insult करता है I think कि वह अपने डेट से कुछ जादा ही नफरत करता है मिस्टर हान जे मिन से कहते हैं कि मैंने सुना है कि तुम काफी जादा अच्छा गिटार प्ले करते हो सो चलो हम सभी मिलकर एक स्कूल बैंड बनाते हैं जहां पर तुम गिटार प्ले करना तो चंक जे मिन उन्हें कंप्लेटली मना कर देता है औद कहता है कि पलीज, आप मेरे डेट बनने की कोश्रूस मत करिये अड़् बस मेरे मौम की हजबन बन कर रही है एन्ड़ दन कहता है कि मिस्टर हान आप प्लीज, कभी मुस्टर स्कूल में ऐसे बात मत करिए जिससे दूसरे बच्रों को पता चल जाए कि मैं आप एक दूसरे को जानते है इतना कहा कर जे मिन वहां से जाने लगता है तो मिश्टर हान उसे रोकते हैं कहते हैं कि मैंने सुना है कि कुछ दिन पहले तेरा बड़े था सो ये गिटार तेरे लिए तेरी मॉम ने भेजा है as your present तो जेमिन कहता है कि ठीक है मैं इसे ले तो लूँगा बड़ बात में मैं इसे कहीं पे फेंग दूँगा एंड गिटार लेकर जैसे ही जेमिन वहां से ज देखता हूं एंड तुम्हारे अलावा मुझे कोई दिखाई नहीं देता है एंड यहीं पर हमारा एपिसोड फर्स्ट खातम हो जाता है थैंक्यी सो मज़ गाइस पर वाचिंग मैं एक्स्प्रेनेशन इस्टे सेफ एंड हैल्दी बाइबाई एंड गाइस स्टे टून पार टू